हाई दिस इस पूरम शर्मा एंड वेलकम टू सद्भावना निउस केंद्री शिक्षा मंत्री रमेश पोक्रियाल निशंक ने केवी स्टुडेंट्स के साथ वेबिनार आयो जित किया जिसमें विद्यार्थियों से सवाल जवाब भी किये गए शिक्षा मंत्री ने ये गोशना भी की कि विद्यार्थियों से संशोधित सिलेबस से ही बोर्ड परिक्षा 2021 में प्रश्न पूछे जाएंगे केंद्री शिक्षा मंत्री ने केवी एंड्यूस गंज नई दिल्ली से कारिक्रम में हिस्सा लिया और विद्यार्थियों के सवालों का जवाब भी दिया शिक्षा मंतरी द्वारा शिक्षक, विध्यार्थी और अभीभावकों के साथ समय समय पर webinar आयोजित किये जा रहे हैं सह भागिता कारिक्रम के दोरान विध्यार्थियों ने शिक्षा मंतरी निशंक से विभिन शेत्रों और विशेों से संबंधित प्रश्ण पूछे केवी गुरुग्राम के एक विद्यार्थी द्वारा पूछे गए प्रश्ण का उत्तर देते हुए पोख्रियाल ने बताया कि इस वर्ष COVID-19 के कारण पाठिक्रम में 30% तक की कटोती की गई है इसलिए इस वर्ष JEE और नीट जैसी आगामी प्रतियोगी परिक्षाओं में उम्मेद्वारों के पास अधिक विकल्प होंगे वारा नसी के एक विद्यार्थी द्वारा पूछे गए एक अन्य प्रश्ण के जवाब में पोख्रियाल ने कहा कि इस्कूल के दोबारा खुलने के बाद भी ओनलाइन शिक्षा की सुविदाएं जारी रहेंगी कुछ समय के लिए विद्यार्थियों के पास ओनलाइन और ओफलाइन दोनों का मिश्रित रूप उपलब्ध होगा केंद्री मादिमिक शिक्षा बोर्ड सहीत अधिकांश राजी शिक्षा बोर्डों ने इस वर्ष के लिए कक्षा दसवी और कक्षा बार्वी के सिलेबस को कम कर दिया है केंदरी माध्य में क्षिक्षा बोर्ड की परिक्षाएं 4 मई से 10 जून के बीच आयोजित की जानी है जबकि 2021 की प्रैक्टिकल परिक्षाएं 1 मार्च से शुरू होंगी G.Main 2021 इस वर्ष 4 सत्रों फरवरी मार्च अप्रेल और मई में आयोजित की जाएगी G.E.Main 2021 फरवरी सत्र 23 फरवरी से 26 फरवरी के बीच आयोजित किया जाएगा नीट 2021 के लिए परिक्षा कारिक्रम अभी घोशित नहीं किया गया है